तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Fantasy Point Cricket में। और दोस्तों कुवैत टी टेन कवर गए दोस्तों NCMB वर्सेस आपका BNC के बीच में मैच हो रही है। तो इस, इस वीडियो को आप ध्यान देखता बात करें कौन से प्लेयर को आपको टीम में लेना है, कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है और कौन है दोस्तों आज की इस मैच का बेस्ट कैप्टन वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। अब देखो भाई दो टीम्स के रिसेंट फॉर्म की बात करें, NCMB की जो टीम है भाई लास्ट के इनके मैचेस देखोगे तो दो गेम्स हुए जिसमें एक मैच इनका विन, एक मैच है वन इनका रिसेंट फॉर्म है, चेकआउट करना। BNC की बात करें तीन मैच हो चुका लीग में जिसमें दो मैच विन किया, पिछला मैच अपना दोस्तों ये लॉस करके आ रहे हैं, यानी तीन में से दो मैच विन एक मैच लॉस, ये इनका रिसेंट फॉर्म है, ठीक है भाई। अब देखो रिसेंट फॉर्म दोस्तों देखने का मतलब ये है कि दो टीम्स को अच्छे तरीके से जानना समझना और उसके बेसिस पे टीम क्रिएट करना, ठीक है। अब देखो भाई NCMB की जो टीम है भाई काफी स्ट्रॉन्ग टीम नजर आएगी। अगर आप कंपैरिजन करोगे दो टीम्स के बीच में तो यहां पर एक अच्छी खासी टीम्स दोनों ही नजर आएगी, लेकिन थोड़ा सा लिमिटेड मेरे को दोस्तों NCMB की इस मैच में ज्यादा चांस लग रही है कि विन कर जाएगी, इसके हिसाब से टीम क्रिएट करना। वेन्यू की बात करते हैं, अब देखो वेन्यू की बात करें भाई सुलेबिया की ग्राउंड कुवैत तो मैच होगा और इस पिच की बात करें कंडीशंस की तो यहां पर स्लाइटली एक बैलेंस टाइप विकेट नजर आता है दोस्तों। अब रिसेंट गेम्स में देखोगे तो बॉलिंग काफी मतलब हाई लेवल की हुई है दोस्तों, ठीक है। तो लाइक ऐसा लेके चलेंगे दोस्तों कि 50% बैटर्स को सपोर्ट मिलेगा और 50% बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा, ये परफेक्ट रहेगा पिच के बारे में, क्योंकि भाई देखो हमने कुवैत टी ट्वेंटी कवर किया, फिर दोस्तों केसीसी टी टेन कवर किया, मतलब काफी सारे लीग्स इस पिच पे हमने कवर किया, समझा, उसके बेसिस पे ये हम दोस्तों फॉर्मेशन रख रहे हैं पिच के बारे में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब लास्ट के पांच टी टेन गेम्स की बात करें तो हमेशा की तरह एक बात का ध्यान रखिएगा कि यहां पर पेसर्स का कद हमेशा से बड़ा रहा दोस्तों। अगर मान के चलिए पंद्रह विकेट गिरते हैं मैच में तो उसमें से दोस्तों दस विकेट भाई पेसर्स ले जाएंगे और मात्र पांच विकेट भाई यहां पर स्पिनर्स को लेगा, तो ज्यादातर यहां पर पेसर्स पे फोकस करें। आप देखिए एवरेजिंग स्कोर की बात करते हैं, आप देखो एवरेजिंग स्कोर की बात करें तो वही सौ के समथिंग स्कोर आपको इस मैच में बनते हुए दिख सकता है, ज्यादा भी बन सकता है कम भी बन सकता है, लेकिन दोस्तों जिस तरह के रीसेंट गेम्स चले उसके बेसिस पे वही सौ के समथिंग परफेक्ट स्कोर रहेगा, ठीक है। आप आगे बढ़ते टीम की बात करते हैं। आप देखो टीम की बात करें भाई इस मैच में काफी सारे ऐसे प्लेयर मिलेंगे जिनके सिलेक्शन आपको 10 से 20 परसेंट देखने मिलेंगे और वो आपके लिए गेम चेंजर होंगे। तो भाई अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक वाला बटन जल्दी से प्रेस करना, काफी मोटिवेशन मिलता है, तो बिल्कुल ही कंजूसी मत करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ताकि नेक्स्ट मैच किया तो आप वीडियो आप मतलब मिस नहीं कर पाओ, ठीक है। अब एक चीज और दोस्तों कि भाई देखो काफी लोग सोचते हैं मैं लाइक नहीं करूंगा तो कोई और लाइक कर देगा, इसमें दोस्तों दिक्कत हो जाती है। ऑलमोस्ट कही जाए भाई तो हजार से पंद्रह सौ लोग वीडियो को देखते हैं, लेकिन लाइक देखोगे तो भाई सिर्फ सौ से डेढ़ सौ रहते हैं भाई, एटलीस्ट उसमें दो सौ तीन सौ लोग भी लाइक कर देंगे तो कोई दिक्कत है नहीं भाई। सिंपल सा तीन से तीन से चार सेकंड का टाइम लगेगा, नीचे लाइक वाला बटन दिख रहा होगा दबा दो यार, क्या दिक्कत है। अब देखिए दोस्तों यहां पर की जाए जे विल्सन, बोथजू और एल सिंह, ठीक है भाई। अब देखो भाई बोथजू की बात करें, विल्सन की बात करें तो भाई देखो यहां पर एक मैच था जिसमें जैक्सन विल्सन ने अच्छा स्कोर किया, बाकी सारे गेम्स में देखोगे फ्लॉप गया बंदा। रीजन है कि चार पांच नंबर बैटिंग करेगा और टी टेन गेम में चार पांच नंबर की बैटिंग बहुत नीचे होती है दोस्तों, अगर टीम स्ट्रगल ना करे तो बंदे की बैटिंग में ना आए दोस्तों, ये चीज रहती है भाई। तो फिलहाल देखो बोथजू को पिक करूंगा।
जो आपको वन डाउन बैट करेगा। लखविंदर सिंह की बात करें ऑलमोस्ट 28 में सिलेक्शन, ये भी वन डाउन आएंगे। तो मेरे लिए दोनों ही गेम चेंजर ऑप्शन है, दोनों को मैं टीम में रख रहा हूं। जिनको भाई सेफ जाना होगा, काफी लोग को लगता है कि भाई जिसका 80 परसेंट सिलेक्शन, जिसका 90 परसेंट सिलेक्शन, वो प्लेयर बहुत सेफ होता है, बहुत अच्छा होता है। तो अगर आप टीम में रखना चाहो तो मतलब श्योर आप जे विल्सन को रख सकते हो। मेरे हिसाब से बहुत जो मेरा गेम चेंजर है, और एल सिंह भी गेम चेंजर है, जिनको सेफ जाना होगा इसको हटा के इसको आप ले सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो भाई बात करें यहाँ पर दोस्तों बैटमैन सेक्शन में, तो आपको जहीद शेख की बात करें, ओपन बैटिंग करेंगे, दो मैच खेले, दोनों मैच में कुछ खास इनका नहीं रहा था। शेख को लूंगा, ऑलमोस्ट आएंगे दोस्तों यहां पर वन डाउन बैट करेंगे, जैसे विकेट गिरेगा बैटिंग करने आ जाएगा। इसके अलावा अनस मोहम्मद की बात करें, पंद्रह परसेंट सिलेक्शन, तीन नंबर का प्लेयर है, प्लस कंफर्म एक से दो की बॉलिंग करेगा। एक और डिफरेंशियल प्लेयर जिसको जनता ध्यान नहीं, देखो भाई ये प्लेयर ऐसा है जो आपको बैट से भी पॉइंट देगा और बॉल से भी पॉइंट देगा, उसके बेसिस पर मैंने इसको टीम में रखा भाई, तो टीम में रखेगा, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं, इसके अलावा भाई यहां पर कोई खास ऐसा स्पेशल ऑप्शन तो आपको दोस्तों देखने को मिलता नहीं। जहीद शेख को मैं ड्रॉप कर रहा हूं, अगर आपको लेना होगा तो अनस मोहम्मद को हटा के जहीद शेख को सेफली जा सकते हो। अब देखो भाई हमेशा बोलता हूं कि एक प्लेयर सेफ होता है, एक प्लेयर रिस्क होता है, चूज अब आपको करना है दोस्तों, क्योंकि देखो मेरा काम है आपको डिटेल्स देना, सही प्लेयर की भाई यहां पर जानकारी देना, फाइनल जो कॉल रहेगा वो आपका रहेगा दोस्तों, ठीक है। जैसे कि जहीद शेख देख लो, ये सेफ है। अनस मोहम्मद दोस्तों यहां पर ये रिस्क है। देखो भाई जहीद शेख ओपन जरूर आएंगे, कंसिस्टेंट नहीं है। अनस की बात करें तो दो गेम्स ये भी बंदा खेला लेकिन कुछ खास नहीं रहा दोस्तों, एक सॉरी एक ही मैच खेला है, बट दोस्तों ये बॉलिंग जरूर करता है और भाई आ जाते हैं तीन चार नंबर पे, तो क्या चाहिए भाई, स्पेशल प्लेयर है, हमारे गेम चेंज करेगा। अब देखो बात करें भाई यहां पर ऑर्डर सेक्शन में, तो आपको दोस्तों सिंपली जो है आप भट्ट को पिक करना है। बाकी इसके अलावा कही जाए तो आपको दोस्तों जो है दोस्तों मिजान अली दिखेगा, फिर नदान दिखेगा, फिर एम सिंह दिखेगा, फिर दोस्तों यहाँ पर हुसैन लाल दिखेगा, ठीक है। अब इस बंदे की बात करें भाई तो ये भी टॉप ऑर्डर में आता है दोस्तों, खास करके ग्रैंड लीग टीम्स में टारगेट करना। इसके अलावा बात करें भाई एम सिंह की, तो बैटिंग बहुत नीचे दोस्तों, मैं बिल्कुल भी इनको सजेस्ट नहीं करूंगा कि स्मॉल लीग टीम में रखो, ना ही then को, दोनों यूजलेस ऑप्शन। दिक्कत है मिजान अली, मिजान अली की बात करें तो भाई पिछला मैच खेला, उससे पहले जो मैच अबंडेड हुआ था भाई का अच्छा स्कोर गया था, भाई ने विकेट भी चटकाया है। अब दिक्कत क्या है दोस्तों, दिक्कत ये भाई कि यहां पर मिजान को मैं टीम में रख लूंगा, लेकिन लास्ट मैच क्या हुआ भाई, इनकी बैटिंग मतलब थोड़ी सी आई थी, लेकिन भाई ज्यादा बॉल खेलने को मिला नहीं और भाई बॉलिंग इन्होंने नहीं किया, ठीक है। अब सेफ है मैं रख रहा हूं क्योंकि भाई पहला मैच बॉलिंग किया था, सेकंड मैच भाई ने बॉलिंग नहीं की है, अब इसकी वजह से मैं इसको टीम में रख रहा हूं। बाकी दोस्तों ध्यान रखना डिफरेंशियल के तौर पर दो प्लेयर्स यहां पर रहेंगे, ये ए भट्ट को ट्राई कर सकते हो छब्बीस सिलेक्शन, और बाकी हुनन लाल को पिक करना और तेईस परसेंट सिलेक्शन। भाई ये वो प्लेयर्स है जो आपको जीएल में विन कराएंगे, तो जरूर ट्राई करना, ठीक है। अभी सिर्फ एक प्लेयर मेरे को इंपॉर्टेंट लग रहा है जिसको पिक करूंगा, और भाई इधर चाहो तो इसको स्मॉलिंग में भी ऐड कर सकते हो, दो ओवर करता है। अब देखो बॉलिंग से भाई अनवार अंसारी को पिक करना है, जे प्रशांत को पिक करना और रोहन जय सूर्या को पिक करना, त्यागी को पिक करना, आलम को पिक करना और बाकी दोस्तों यहां पर पेरी स्वामी को पिक करना। टोटल भाई छह प्लेयर्स हमने लिए क्योंकि बॉलिंग का बोलबाला चल रहा है दोस्तों, जिसमें डिफरेंशियल रोहन जय सूर्या है, आलम खान है और बाकी दोस्तों प्रेम समी जो हमारे लिए बहुत बड़े डिफरेंशियल ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। तो भाई वही है भाई तीन प्लेयर ट्रंप कार्ड है, तीन प्लेयर सेफ है। बाकी इसके अलावा दोस्तों विजय मंद्र को ट्राई करना, स्टार्टिंग ओवर्स लेके आएगा। ग्रैंड लीग में रखो यार, जनता ध्यान नहीं देती लेकिन आप ध्यान दो, ग्रैंड लीग में कमाल कर सकता बंदा। शुरुआत के अगर विकेट गिरेगा तो ये बहुत स्पेशल हो सकता है भाई। सिलेक्शन देखो पांच परसेंट है। सिलेक्शन क्या है भाई, सिक्स फाइव का है। दो टीम्स को हमने इक्वली रखा दोस्तों। जैसा कि मैंने बोला कि NCMB की टीम थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग है तो उसके बेसिस पर टीम क्रिएट किया है। आप देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें भाई तो यहां पर प्रशांत कैप्टन है और वाइस की बात करें भाई तो यहां पर त्यागी का रिसेंट जो फॉर्म रहा है भाई बहुत घातक रहा है, इसको वाइस में देख के चल रहा हूं। बाकी रिस्क लेना चाहो तो काफी बड़े रिस्क लेने के लिए है भाई। अभी टीम प्रो की बात करते हैं। आप देखो टीम प्रो की बात करें भाई, जनता क्या करेगी, सिंपली एक चीज आप ध्यान दीजिए दोस्तों, जनता क्या करेगी भाई, यहां पर त्यागी को कैप्टन, प्रशांत को वाइस देगी, इवन दोस्तों यहां पर शेख को भी ट्राई करेगी। मेरे अकॉर्डिंग कहिए तो फिलहाल तो मैं सेफ गया हूं भाई, दोनों ही अच्छे ऑप्शंस को यूज किया। बाकी देखो भाई ये मतलब प्योर बॉलर्स है दोस्तों। देखो इनका जो पूरा डिपेंडेबल चीज है वो बॉलिंग से ही है, बैटिंग से चांसेस मिलते हैं बट काफी नीचे पांच छह नंबर पे आएंगे बैटिंग करने तो वहां पर कम चांस रह जाएगी, उतना अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। आप देखो भाई हमारे अगर बात करें ग्रैंड लीग के जो है टॉप ऑप्शन जिनको आज की इस मैच में कुछ ना कुछ बना सकते हो तो बोथचू को ट्राई कर सकते हो, बहुत इंप्रेसिव है। फिर एलसिंग को, एल को अगर ना ही मानो तो भाई मतलब देखो भाई एल क्या है, बहुत अच्छा प्लेयर है भाई, अगर इसको चांस मिलेगा तो भाई ये अच्छा स्कोर कर सकता है। सीधा ग्राउंडिंग में ट्राई करना पड़ता। देखो आनस को बोलूंगा, रीजन ये बॉलिंग भी करता है बैटिंग भी करता है। फिर एम अली को ट्राई कर सकते हो, प्रशांत रहेगा, त्यागी रहेगा। टोटल कितने प्लेयर्स अपने पास हो गए भाई, ऑलमोस्ट कही जाए तो भाई सिक्स प्लेयर्स यहाँ पर दोस्तों, ये सॉरी पांच प्लेयर्स हो गए अपने पास, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है अनवार अंसारी को पिक करना। टोटल दोस्तों ये जो है सिक्स ऑप्शन दूंगा जिनको आज की इस मैच में चाहो तो ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन कैप्टन लेके जा सकते हो, काफी इंप्रेसिव, काफी तगड़े हो सकते हैं। और भाई स्मॉली की बात करें भाई तो स्मॉली के लिए मेरे हिसाब से भाई ये तीन ऑप्शन मेरे को लग रहा है, मैंने मार्क कर दिया। स्मॉली के लिए मेरे ये तीन बेस्ट लग रहे हैं जिनको यूज करना चाहिए। बाकी देखो भाई आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते TELEGRAM चैनल पे Final Team के साथ में दोस्तों।